देश के विभिन्न हिस्सों में कोरोना वायरस संक्रमण के सैंतीस नए मामले सामने आने के बाद भारत में इस वायरस से संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर शनिवार को दो सौ इकहत्तर हो गई। इन दो सौ इकहत्तर लोगों में से उनचालीस विदेशी नागरिक हैं। इन विदेशी नागरिकों में सत्रह इटली के, तीन फिलीपींस के, दो ब्रिटेन के तथा कनाडा, इंडोनेशिया एवं सिंगापुर का एक एक नागरिक है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा, इस समय भारत में अब तक दो सौ इकहत्तर लोग कोविड उन्नीस से संक्रमित हैं। इसके अलावा तेईस लोग बीमारी से उभर चुके हैं या उन्हें अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है या वे देश से बाहर चले गए हैं और चार लोगों की मौत हो गई है। दिल्ली में कोरोना वायरस के अभी तक छब्बीस मामले सामने आए हैं, जिनमें एक विदेशी नागरिक है। उत्तर प्रदेश में चौबीस मामले दर्ज किए गए हैं, जिनमें एक विदेशी नागरिक है। महाराष्ट्र में शनिवार तक मामलों की संख्या बढ़कर तिरसठ तक पहुंच गई है, जबकि केरल में चालीस मामले दर्ज किए गए हैं, जिनमें सात विदेशी नागरिक हैं। कर्नाटक में कोरोना वायरस के पंद्रह मरीज हैं। लद्दाख में अभी तक तेरह और जम्मू कश्मीर में चार लोग इससे संक्रमित हैं। Bureau report, Dabang news.